हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे Kerala Varma Pazhassi Raja के प्रतिरोध के बारे में। Kerala Varma Pazhassi Raja, जिसे Kerala Simham यानी केरल का शेर या पीचे राजा के नाम से जाना जाता है, मालाबार क्षेत्र में कोट्टायम के वास्तविक प्रमुख थे। हैदर अली और टीपू सुल्तान का विरोध करने के अलावा केरल वर्मा ने सत्रह सौ तिरानवे और 1805 के बीच अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई लड़ी। तीसरे एंग्लो मैसूर युद्ध ने 1790 के पहले के समझौते का उल्लंघन करते हुए कोट्टायम पर अंग्रेजी सर्वोच्चता का विस्तार किया, जिसने कोट्टायम की स्वतंत्रता को मान्यता दी। अंग्रेजों ने पजस्सी राजा के चाचा वीरा वर्मा को कोट्टायम का राजा नियुक्त किया। नया राजा कंपनी द्वारा निर्धारित राजस्व लक्ष्य को पूरा करने के लिए सत्रह सौ तिरानवे में पजस्सी राजा के नेतृत्व में किसानों द्वारा अत्यधिक लगाया गया। पजस्सी राजा ने गुरिल्ला युद्ध का उपयोग करके बहादुरी से लड़ाई लड़ी और सत्रह सौ सत्तानवे में एक शांति संधि की गई, लेकिन 1800 में Wayanad पर एक विवाद पर संघर्ष ने एक विद्रोही युद्ध शुरू कर दिया। पजस्सी राजा ने नायरों की एक बड़ी सेना को संगठित किया, जो Mappila और Pathans द्वारा पूरक था। बाद में टीपू के सैनिकों को ध्वस्त कर दिया गया था, जो टीपू की मृत्यु के बाद बेरोजगार हो गए थे। नवंबर 1805 में वर्तमान केरल कर्नाटक सीमा के पास मवीला टोडू में एक बंदूक लड़ाई में Kerala Simham की मृत्यु हो गई। तो ये थी कहानी Kerala Varma Pazhassi Raja के प्रतिरोध की। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट जरूर करें।